सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार को सरकारी विग्यापनों को लेकर नोटिस दिया है कोट ने कहा है कि कुछ राज्य कोट के आदेश को पालन नहीं कर रहे है जिसको लेकर ये नोटिस जारी किया गया है सात ही खोट ने केंड ने सरकार से पूछा है कि सरकारी विग्यापनों पर नज़र रखने के लिए तीन सदस्ये पैनल का गठन हुआ है या नहीं जी यहां अब आपको बता रहे कि सरकारी विग्यापनों पर को लेकर प्रियाब सुप्रीम कोर्ट ने केंदे सरकार को नोटेस दिया है यानि कि अब केंदे सरकार पर शकन जाकस्ता जा रहा है जी यहां सुप्रीम कोर्ट ने केंदे सरकार को सरकारी विग्यापनों को लेकर नोटिस दिया है कोट ने कहा है कि कुछ राज्य कोट के आदेश को पालन नहीं कर रहे हैं जिसको लेकर ये नोटिस जारी किया गया है साथ ही कोट ने केंदर सरकार से पूछा है कि सरकारी विग्यापनों पर नज़र रखने के लिए क्या तीन सदस्य पैनल से यार किया गया है या फिर नहीं याँ अब राज्यों पर कोट का आदेश ना मानने का रोप लगाया जा रहा है साथ ही आपको बता लेक्ति अब विग्यापनों पर नज़र रखने के लिए ऐस पैनल बना है या नहीं इस पर भी सुप्रीम कोट ने केंद्री सरकार से जवाब मांगा है कहां केंद्र सरकार को सुप्रीम कोड का नोत्यर्स ती हाँ सुप्रीम कोट ने के इन सरकार से पूछा है कि सरकारी विग्यापनों पर नजर बनाए रखने के लिए क्या तीन सदस्य पैनल तैयार किया गया है या नहीं